Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे और आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं। ये सुबह पौने चार बजे का टाइम है और मैंने अपना साफ़ सफाई का काम शुरू कर दिया है, क्योंकि आज मुझे जाना है अपनी बहन के घर शादी में, जो कि मेरे ताऊ जी की बेटी है, उसके दो बच्चों की शादी है। आज बेटी की बारात आएगी और कल बेटे की बारात जाएगी। तो अभी मैं अपना साफ़ सफाई के काम में लग गई हूँ कि झाड़ू पोछा डस्टिंग वगैरह सब काम कंप्लीट कर देती हूँ, क्योंकि घर को ऐसे फैला हुआ छोड़ के जाना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। अगर पूरी साफ़ सफाई करके सबका खाना बना के जाऊँगी तो मन को एक तसल्ली रहती है कि हाँ, मैंने आज का अपना सब काम कंप्लीट कर दिया है। और जो शादी है वो है गांव भापड़ोदा में, लेकिन मैं पहले अपने मायके जाऊंगी और मायके से फिर भाई भाभी भतीजे भतीजी सब जाएंगे भात भरने के लिए, तो फिर मैं उन्हीं के साथ बहन के घर चली जाऊंगी। और लगभग मैं यहाँ से आठ बजे निकलूँगी, तो एक घंटे का रास्ता है, नौ बजे तक मैं आराम से पहुँच जाऊँगी। और फिर जैसे मेरा मायका है गांव अटायल में, तो वहाँ से मेरी बहन की जो ससुराल है वो भी ज़्यादा दूर नहीं है, अपनी गाड़ियों से जाएंगे तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आधा घंटा मुश्किल से लगेगा, तो आधे घंटे में पहुंच जाएंगे वहाँ पर। तो मैं अभी अपना सारा काम निपटा लेती हूँ, फिर साथ के साथ खाना बनाने की तैयारी करूँगी। और सुबह के खाने में मैं बनाऊँगी बच्चों के लिए आलू की सब्ज़ी और विशाल के पापा और विशाल की दादी जी के लिए बनाऊँगी देसी टिंडे की सब्ज़ी, क्योंकि कल हम मंडी में गए थे ना, तो वहाँ से सिर्फ एक ही सब्ज़ी लेकर आए थे, देसी टिंडे, जो कि विशाल के पापा जी को बहुत ज़्यादा पसंद है। और बच्चे ये वाली सब्ज़ी बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। और देसी टिंडे की सब्ज़ी वैसे मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन फिर बच्चे ना खाएं तो उनकी पसंद नापसंद का भी ध्यान रखना पड़ता है। तो इसी वजह से फिर मैंने सोचा कि चलो इनकी पसंद का भी बना देती हूँ और बच्चों की पसंद का भी बना दूँगी। तो दो सब्ज़ी बनाने में तो आप सब समझ सकते हो कि काफ़ी टाइम लगेगा। तो टिंडे की सब्ज़ी मैं कढ़ाई में बना दूँगी और आलू की सब्ज़ी बना दूँगी कुकर में, तो एक साथ ही दोनों चूल्हे पर सब्ज़ी बनेंगी, तब तक छोटे मोटे काम निपटा लूँगी। तो सबसे पहले तो मैं बर्तन वगैरह ही सेट कर देती हूँ, जो कि रात को मैंने मांज दिए थे, सूख चुके हैं। फिर बीच बीच में जैसे बर्तन वगैरह होंगे उनको भी मैं साफ़ करके लगाऊंगी, तो ऐसा ना हो कि गिल्ले पानी के छींटे सूखे हुए बर्तन पर लग जाएं, तो वो भी फिर बर्तन ठीक नहीं रहते हैं।
तो सबसे पहले तो बर्तन ही सेट कर देती हूँ, फिर मैं अपना सब्ज़ी वगैरह काट लूँगी, साथ के साथ काम हो जाएगा। और जल्दी उठने का ये फ़ायदा होता है कि दिन निकलने से पहले पहले ही सारा काम कंप्लीट हो जाता है। और अभी बर्तन वगैरह सेट करके मैंने सबसे पहले टिंडे की सब्ज़ी काट के तैयार कर ली है कि पहले मैं इसी सब्ज़ी में छोंक लगा देती हूँ, क्योंकि आलू की सब्ज़ी कुकर में बनेगी, उसमें दो सीटी लगवा दूँगी तो वो तो जल्दी ही तैयार हो जाएगी। लेकिन ये वाली सब्ज़ी कढ़ाई में बिल्कुल लो फ्लेम पर पकेगी धीमी धीमी आंच से, तो इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा। इसी वजह से मैंने अभी आलू वगैरह नहीं छीले हैं, पहले इसी सब्ज़ी में छोंक लगा देती हूँ। और आज जैसे मैं सुबह साढ़े तीन बजे उठ गई थी कि जल्दी जल्दी सारा काम कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मुझे खुद से भी तैयार होना है। आठ बजे मैं यहाँ से निकलूँगी तो नौ बजे तक मायके पहुँच जाऊँगी। फिर मायके से भाई भाभी के साथ मैं बहन के घर जाऊँगी। तो अब वहाँ तो देखते हैं कि कितने बजे वो वहाँ से निकलते हैं, कितने बजे नहीं निकलते हैं, लेकिन मेरे को टाइम दिया गया है कि नौ बजे तक यहाँ पर पहुँच जाना, तो मुझे नौ बजे तक मायके पहुँचना है। इसी वजह से फिर मैं अपना थोड़ा सा जल्दी उठ गई थी। और वैसे भी हमारे हरियाणा में एक बहुत ही फेमस कहावत है कि ऊमाह लाग्या पिहर का और हांडा छोड़ा खीर का। तो वही खीर का हांडा तो मैंने नहीं छोड़ा है, लेकिन बिस्तर आज मैंने साढ़े तीन बजे ही छोड़ दिया था कि मायके भी जाना है, फिर मायके से आगे बहन के घर शादी में जाना है और सारे काम भी कंप्लीट करने हैं, घर की साफ़ सफाई, खाना बनाना। तो दोपहर तक का खाना मैं इनका तैयार करूँगी, सब्ज़ी शाम तक की बना दूँगी। तो फिर शाम के टाइम पे विशाल विशाल के पापा जी इन सब की रोटी वहाँ मेरी जेठानी के घर से बनवा के ले आएँगे, सब्ज़ी इनके पास खुद से होगी। तो ये है कि उनका भी कुछ काम कम हो जाएगा और फिर एक दिन का खाना जो है ये उनके घर ही खा लेंगे। फिर मैं आ जाऊंगी क्योंकि दो दिन लगेंगे शादी में। एक तो आज जैसे जा रही हूँ, आज बेटी की बारात आ जाएगी, कल बेटे की बारात जाएगी, तो फिर मैं उससे अगले दिन ही आ जाऊँगी। तो अभी मैं यहाँ पर आलू की सब्ज़ी की तैयारी कर रही हूँ। आलू छील लेती हूँ, फिर साथ के साथ मैं सब्ज़ी में छोंक लगा दूँगी। पैकिंग वगैरह का काम मैंने रात को ही निपटा दिया था कि सुबह सुबह उठ के तो वैसे ही बहुत सारे काम हो जाएंगे। फिर पैकिंग अगर मान लिया मैं सुबह करने लगूँगी तो एक तो छोटी मोटी कोई ना कोई चीज़ मैं भूल ही जाऊँगी, क्योंकि जब ज़्यादा काम का प्रेशर होता है ना तो मुझे लगता है मेरे साथ ही नहीं सभी के साथ ऐसा हो जाता है कि कुछ ना कुछ छूट जाता है। लेकिन जब हम फुर्सत से अपना पैकिंग वगैरह का काम करते हैं ना तो फिर कोई काम ऐसा नहीं होता है कि भाई ये गलत होगा, सब चीज़ें सही से सेट हो जाती हैं। तो मैंने अपना बैग रात को ही पैक करके रख दिया था।
तो अभी आलू की सब्ज़ी काट के मैं इसमें छोंक लगा दूँगी, फिर साथ के साथ मैं आटा लगा के और रोटी बनाने की तैयारी शुरू कर दूँगी। वैसे इतनी जल्दी खाना मैं तभी बनाती हूँ जब मुझे कहीं जाना होता है। वैसे तो हमारे घर में खाना डेली दस या ग्यारह बजे के आसपास ही बनता है, लेकिन बच्चे भी मेरे ऐसे हैं कि जब मुझे कहीं जाना होता है तो एडजस्ट कर लेते हैं कि मम्मी आप रोटी बना के रख देना, हम खुद से खा लेंगे। तो मैं जब भी कहीं जाती हूँ तो रोटी वगैरह बना के जाती हूँ, जिसका जब मन होता है तो अपना ये आराम से खा लेते हैं। मेरे मन को भी तसल्ली रहती है कि हाँ मैंने सबके लिए खाना तैयार करके रख दिया है। और अब ये सुबह छः बजे का टाइम है, मैंने रोटी बनानी शुरू की है। तो फ्रेंड्स आप सब भी आइए और आज का खाना बहुत ही जल्दी बन गया है। वैसे बहुत से घरों में होता है कि सुबह बहुत जल्दी खाना बनता है, लेकिन मेरे घर में खाना तो डेली यही दस से ग्यारह बजे के आसपास ही बनता है। सुबह नाश्ते में दही वगैरह, दूध, चाय वगैरह ले लेते हैं, फिर दस ग्यारह बजे के आसपास रोटी खाते हैं। और इस टाइम भी ये है कि सिर्फ बना के और घी लगा के मैं इनको पैक करके रख दूँगी, खाएंगे अपने उसी टाइम पे सब। तो फ्रेंड्स आइए और सुबह का खाना खा लीजिए। और ये अब सुबह साढ़े सात बजे का टाइम है, सब काम कंप्लीट हो गया है, मैं भी नहा धो के तैयार हो गई हूँ। तो सोचा कि जाने से पहले मैं सासू माँ को पपीता भी काट के दे देती हूँ। बाकी तो सारे काम कंप्लीट हो गई हैं, रसोई की साफ़ सफाई आप सब देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से हो चुकी है। फिर ये एक काम भी क्यों छोड़ के जाना है, मैं इसे भी कर देती हूँ। वैसे विशाल के पापा जी ये काम कर तो लेते हैं, लेकिन उनको पपीता छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, दुखी होते रहते हैं। तो मैंने सोचा कि चलो इस काम को भी मैं ही कंप्लीट कर देती हूँ। और वैसे इतनी गर्मी के मौसम में कहीं भी जाने का मन तो मेरा बिल्कुल भी नहीं होता है। मैं तो गर्मियों में कहीं तभी जाती हूँ जब ज़्यादा ही इमरजेंसी होती है, नहीं तो गर्मियों के मौसम में तो मैं जाने से मना कर देती हूँ। लेकिन फिर ये तो शादी आ गई, इसमें कैसे मना करती, इसमें तो जाना ही पड़ेगा। लेकिन गर्मियों की शादी में बिल्कुल भी इंजॉय नहीं हो पाता है। सर्दियों में शादी होती है तो सब खूब इंजॉय करते हैं, सब अच्छे से खाते पीते हैं, ओढ़ते पहनते हैं। इतनी गर्मी में अगर मान लिया कुछ हैवी कपड़े पहन लो तो वैसे ही गर्मी में जान निकल जाती है। थोड़ा अच्छा सा हैवी खाना खा लो तो पेट की हालत ख़राब हो जाती है। इसी वजह से अगर शादियां सर्दी में होती है ना तो सब खूब इंजॉय करते हैं। और ये देखिए पपीता मैंने यहाँ पर काट दिया है, ये मैं अभी सासू माँ को दे आऊँगी और फिर बस मेरा सारा काम कंप्लीट हो चुका है। मैं अपना चलने की तैयारी करूँगी। लगभग नौ बजे तक मैं मायके में आराम से पहुँच जाऊँगी। उसके बाद फिर आगे उनकी मर्ज़ी है वो कितने बजे चलते हैं। मुझे तो टाइम उन्होंने दिया था कि नौ बजे तक यहाँ पर पहुँच जाना, तो मैं अपने फ़िक्स टाइम पर पहुँच जाऊँगी।
तो फ्रेंड्स आ जाइए, जिस किसी का मन हो, पपीता मैंने काट दिया है, पपीता खा लीजिए। और अभी सासू माँ को दे आती हूँ और फिर चलिए हम सब चलते हैं। और आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय।